नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड आज इस वीडियो में मैं आपको घर पर ही ब्लीच करने का, facial करने का मैं बहुत ही अच्छा तरीका आपको बताने वाला हूं। फ्रेंड यकीन करना, दो रुपये में दो हज़ार की जो ब्लीच पार्लर में होती है वो आप घर पर ही कर सकते हैं। पार्लर में जाने के बाद आप हज़ारों रुपए बर्बाद करके आते हैं, लेकिन वो निखार आपको एक या दो दिन के लिए ही मिल पाता है। लेकिन फ्रेंड आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसा तरीका बताऊंगा कि आपको पंद्रह बीस दिन ऐसे चेहरे पे सुंदरता चमक रहेगी कि सब आपका चेहरा देख के ये जानेंगे कि आज ही इसने ब्लीच करवाया है, facial करवाया है। तो फ्रेंड यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, लाइक नहीं किया है तो फ्रेंड अब यार लाइक कर लो, और वीडियो के लास्ट में मुझे कमेंट में आपको ज़रूर बताना है कि आपको वीडियो कैसा लगा। ठीक है फ्रेंड, चलिए अब ध्यान से पूरा वीडियो देखना सुनना जो जो मैं आपको बताता हूँ। ठीक है फ्रेंड, देखिए फ्रेंड, सबसे पहले आप अपना फेस नॉर्मल पानी से धो लीजिए, साबुन या फेस वॉश से आपको नहीं धोना है। अपना फेस धोने के बाद सिर्फ दो चम्मच, केवल दो चम्मच कच्चा दूध लीजिए। एक कटोरी में निकाल लेना दो चम्मच कच्चा दूध और इसमें दो चुटकी हल्दी पेस्ट मिलाना है। दो चुटकी हल्दी पेस्ट इसमें मिला लीजिए और चार बूंदे नींबू के रस की, बस, और कुछ भी नहीं चाहिए फ्रेंड। इसको पूरी तरीके से सुन लेना, समझ लेना इसको कैसे लगाना है। मैं ये कहता हूँ कि आपको ब्यूटी पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, facial ब्लीच करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपका घर में ही ये सब हो जाएगा। इसको अच्छी तरह से हिला के मिक्स कर लेना। कॉटन की मदद से आप अपने पूरे फेस पर इसको लगा लेना। लगाने के बाद फ्रेंड कम से कम पंद्रह बीस मिनट तक इसको अपने चेहरे पर लगाए रखना। फिर आप घर का कोई सा भी काम कर लें या फिर रेस्ट करने, आपको जो अच्छा लगे आप वो कर लीजिए। फिर फ्रेंड पंद्रह बीस मिनट के बाद जब ये अच्छे से सूख जाए, सूखने के बाद फिर आपको अपना फेस नॉर्मल पानी से धो लेना है। ठीक है फ्रेंड, नॉर्मल पानी से अपना फेस धोने के बाद पाँच दस मिनट के बाद जब आपका फेस सूख जाएगा, आप तुरंत देखेंगे कि तुरंत इस पे असर आपको नहीं दिखेगा।
दो घंटे तीन घंटे के बाद आपके चेहरे पर जो निखार, जो सुंदरता दिखेगी, यकीन मानना फ्रेंड आप इसको हमेशा करेंगे। इसलिए फ्रेंड जब भी ब्लीच करने का मन हो आप घर पर ही ब्लीच कीजिए। तो फ्रेंड आज का वीडियो जान के आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। तो फ्रेंड आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।